Now first of all, we'll remove echo and background noise from our audio.
And now the sound you are listening is a processed audio. This is my edited background. Now let me show you my original background. Now this is my original background and this is edited background. Now we have to blur our background and now this is a blurred background.
जी बिल्कुल ऐसे ही वीडियो अभी हम एडिट करके देखेंगे कि किस तरीके से होती है। सो, आप अपनी सिर्फ जो फिल्मोरा ऐप है उसको ओपन करें। ओपन करते ही कुछ इंटरफेस इस तरीके का आएगा और अभी हम इसको देखते हैं। जो भी आपकी स्टॉक वीडियो जिसको आप एडिट करना चाह रहे हैं उसको अपनी टाइमलाइन के अंदर रखें और की प्रोजेक्ट सेटिंग्स रखें।
Okay. Now first of all, we'll remove echo and noise from our now first
की प्रोजेक्ट सेटिंग्स रखते he आप आगे देखें जित जहाँ से बेसिकली हमने वीडियो स्टार्ट करनी है, क्योंकि वीडियो के स्टार्ट में अक्सर क्या होता है कि कुछ जो टुकड़ा होता है वो हमें नहीं चाहिए होता।
now first of all
तो जो भी टुकड़ा होगा जो हमने कट करना होगा, सिंपल ये वाली जो रेड लाइन है ये बेसिकली <clears throat> play timer है, तो उसको हम वहाँ पे रख के उसको ट्रिम करेंगे। ट्रिम करने के दो तरीके होते हैं, आप कंट्रोल प्लस बी से भी कर सकते हैं और ये जो सीज़र का निशान है उससे भी कर सकते हैं।
now first of all we'll
सो सिंपली आप उसको trim करें और डल का बटन दबा दें जो हिस्सा आपको नहीं चाहिए उस पर रख के।
remove echo and background noise from our audio.
अब हमें यहाँ से बेसिकली जो है ये पोर्शन चाहिए और सबसे पहले हम अपना जो audio है,
And now the sound you are our audio.
इस वीडियो में जैसे आप सुन रहे हैं कि वो ऑडियो को हम मैग्नीफाई करेंगे, इन्हेंस करेंगे, तो उसका सिंपल सा तरीकाकार क्या है कि हम पहले पूरी वीडियो को रेंडर कर लेंगे ताकि सारी वीडियो स्मूथ हो जाए और उसके बाद जो हम ऑडियो है ऑडियो को एक्सपोर्ट करेंगे। तो क्योंकि हमें ऑडियो एक्सपोर्ट करना है तो हम इसको simply M P three format में एक्सपोर्ट कर देते हैं और आपको जो भी नाम अच्छा लगे रेफरेंस के तौर पे वो रख दे। मैं भी कुछ ना कुछ नाम रख लेता हूँ और ये वीडियो टेस्ट का नाम मेरे ख्याल से ठीक है, मैं रख लेता हूँ। और ये आप देख रहे हैं ऑडियो एक्सपोर्ट हो गया। ऑडियो एक्सपोर्ट का हो के ये सिंपल उसके एम पी थ्री फाइल बन गई है जी। अब हम बेसिकली अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और क्रोम ब्राउज़र ओपन करके एडोब पॉडकास्ट ओपन करेंगे और साइन इन कर लेंगे। यहाँ से हमने जो वो ऑडियो की फ़ाइल बनाई थी उसको अपलोड कर लेंगे। ये फ़ाइल है हमारी और ये थोड़ा सा टाइम लेगा। यहाँ पे मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखें जैसे अभी स्टार्ट में आ रहा है इन्हेंसिंग स्पीच, अभी ये चेंज हो जाएगा, स्टिल इन्हेंसिंग पे आएगा ये। अभी देखें स्टिल इन्हेंसिंग लिखा हुआ आ गया। अब इसके बाद ये कहेगा it will take up to ten minutes, कुछ ऐसा कहेगा, some audio will take up to ten minutes. वो दिखाता हूँ आपको अभी। अभी ये शो होगा, ये देखें ये शो हो गया और ये उसके थोड़ी देर बाद ये रेडी हो जाएगा।
Now first of all, we'll remove echo and background noise from our audio.
अभी हम audio play करके देख लेते हैं।
And now the sound you are listening.
यहाँ पे आपको इतना Voice का डिफरेंस नहीं आएगा, ये जब हम वीडियो में एडिट करेंगे वहाँ पे आपको सही आएगा। तो हम सिंपली इसको डाउनलोड कर लेते हैं। ये जैसे डाउनलोड हो जाता है इसको डायरेक्ट हम अपने मीडिया सेंटर में ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे, फिल्मोरा के मीडिया सेंटर में। ये ड्रैग एंड ड्रॉप करके अब ऑडियो हमेशा वीडियो से नीचे रहता है तो हम इसको नीचे वाली टाइमलाइन में शिफ्ट करेंगे। और चूँकि ये कंप्लीट ऑडियो हमें नहीं चाहिए, हमें ऑडियो जहाँ पे अगर आपको पूरा चाहिए तो आप पूरा उसको लगा सकते हैं स्टार्ट से, लेकिन मुझे बेसिकली ये नाव वाले मोमेंट से चाहिए।
From First of all, our audio. Remove
तो मैं जो मुझे ऑडियो ये इन्हेंस्ड ऑडियो की जहाँ से मुझे फ़ाइल की ज़रूरत नहीं है मैं उतना ऑडियो कट करूँगा इसका।
noise from
इसके लिए सिंपल सा तरीका नीचे वाला ऑडियो सुनने का बेहतर ये है कि जो ऊपर वाली टाइमलाइन है उसको हमने म्यूट कर दिया इस वक्त, आप देख सकते हैं आई के बटन से या स्पीकर के बटन से आप उसको म्यूट कर सकते हैं।
our audio. And now the
और यहाँ से मुझे ये ऑडियो बेसिकली स्टार्ट करना है, तो मैं इस ऑडियो के ऊपर सिंपल उसी तरीके से क्लिक करके सीज़र दबा दूंगा या कंट्रोल बी दबा दूंगा और प्रीवियस हिस्सा जो है उसका वो कट कर दूंगा। अब ऊपर वाले ऑडियो में हमने देखना है कि हमें इसको कहाँ एडजस्ट करना है, क्योंकि ऊपर वाली वीडियो के अंदर भी ऑडियो है, हमें उसको भी डी अटैच करना पड़ेगा।
and background noise from our audio. Now
अब ये बेसिकली यहाँ से हमें ऑडियो चाहिए तो हम यहाँ पे रख के सबसे पहले वीडियो को ट्रिम करेंगे, कट लगाएंगे। कट लगाने का तरीका आपको मैं पहले बता चुका हूँ, कंट्रोल बी या scissor का बटन।
and,
और जो नेक्स्ट वीडियो का पार्ट है ए, यहाँ पे पहले हम इसको ट्रिम कर लें। सो यहाँ से हमने इसको ट्रिम किया, कट लगाया और अभी हम इसको डी अटैच करेंगे। अच्छा, डी अटैच करने के भी दो तरीके हैं, यहाँ तो आप कंट्रोल ऑल्ट और डी का बटन दबा दें और यहाँ फिर सिंपली इस पर राइट क्लिक करके डी अटैच ऑडियो कर दें, उसके साथ भी लिखा आ रहा है उसकी शॉर्ट की। सो वो जो नीचे ऑडियो आ रहा है वीडियो का जो जेन्युइन ऑडियो था उसको भी हम डेल करेंगे और जो ऑडियो हमने इन्हेंस किया उसको एडजस्ट करेंगे। जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करना है हमें, तो वो ये हमने उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके एडजस्ट किया। अब ज़रा फाइनल रिजल्ट्स देखते हैं कि ये इन्हेंस करने के बाद थोड़ा वॉल्यूम मैंने इंक्रीज़ कर लिया, इन्हेंस करने के बाद हमारा ऑडियो लग कैसे रहा है ये सुने ज़रा।
and background noise from our audio. And now the sound you are listening is a processed audio.
आप ये देख रहे हैं मेजर डिफरेंस है, पीछे से जो भी background noise था, इको था, वो ख़त्म हो गया और ये बड़ा ज़बरदस्त बिल्कुल studioaudio बन गया हुआ है।
This is
अच्छा, यहाँ पे एक और बात ज़रूरी है, <clears throat> video के अंदर जो गैप्स आ जाते हैं, म्यूट सेक्शंस आ जाते हैं, उन्हें भी ख़त्म करना चाहिए और वो आप ऑडियो सेक्शन से बड़े अच्छे तरीके से देख सकते हैं।
audio,
अब जैसे ये देखें, ये बिल्कुल एक म्यूट सेक्शन है, यहाँ पे कोई बात नहीं हो रही, खामोशी है। सो हम इसको भी क्लिक करेंगे, लेकिन अच्छा यहाँ पे ज़रूरी बात यह है कि जब आपका ऑडियो और वीडियो डिटैच होते हैं तो आपको दोनों को कट लगाना पड़ता है। पहले एक बार उस पर ऑडियो वीडियो पे क्लिक करके उसको कट लगाएं, फिर इसी तरह जो एंडिंग पॉइंट है वहाँ पे भी दोनों को कट लगाना पड़ेगा आपको। ये वीडियो को लग गया, ये ऑडियो को लग गया, और फिर ये दोनों पोर्शन जो है वो हटा दें।
processed audio.
अब देखें वो जो म्यूटेड पार्ट था वो ख़त्म हो गया।
This is my edited background.
अब ज़रा रिजल्ट देखें, देखें म्यूटेड पार्ट हट गया और कंटिन्यूटी आ गई है। अब नेक्स्ट स्टेप है हमारा बैकग्राउंड चेंज करना। जैसे कि वो वीडियो में कह, आ, कहा जा रहा है कि बैकग्राउंड चेंज होगी। अब ये थोड़ा सा ट्रिकी है, मुश्किल नहीं है, आप इसको समझेंगे तो समझ आ जाएगी। इसके लिए जो हमारा सबसे पहला स्टेप होगा, क्योंकि अब हमें इमेज लगाना है तो हमें बेसिकली वीडियो जो है वो ऊपर वाली टाइमलाइन में शिफ्ट करनी पड़ेगी।
दो स्टेप्स ऊपर करने पड़ेंगे हमें इसको, क्योंकि वो आपको भी पता चल जाता है क्यों दो स्टेप्स करने पड़ेंगे। बहरहाल फ़िलहाल एक स्टेप तो करें हम। ये ये वाली वीडियो की क्योंकि कट लगी हुई है तो सारे पोर्शंस को आपको शिफ्ट करना पड़ेगा। ये देखें टाइमलाइन को हमने थोड़ा स्क्वीज़ कर लिया और ऑडियो नहीं ऊपर शिफ्ट होगा, सिर्फ वीडियो को आप ऊपर शिफ्ट करेंगे। ये वीडियो को हमने ऊपर शिफ्ट कर लिया और ये बेसिकली यहाँ पे ना एक इम्प्रेशन है कि क्लिक है या चुटकी का चुटकी का साइन है वहाँ से। अभी हमें जो भी बैकग्राउंड चाहिए हम वो बेसिकली पीछे इंपोर्ट कर लिए हमने मीडिया सेक्शन के अंदर, और ये हमने एक एक स्टेप और मज़ीद वीडियो को ऊपर कर लिया। और हम आ, आपको अगर कंप्लीट वीडियो में Background चाहिए तो आप complete video में बैकग्राउंड लगा सकते हैं।
This is my edited background. Now let me show you my original background.
मुझे बेसिकली स्पेसिफिक पोर्शन पे चाहिए कि इस वीडियो के अकॉर्डिंगली, तो मैं जो है बेसिकली वहाँ पे अपना जो बैकग्राउंड है वो एडजस्ट करूँगा और इसी तरीके से अपने मीडिया सेक्शन से मैं ये बैकग्राउंड टाइमलाइन में लेके आऊँगा और इसको जो सबसे नीचे वाली timeline है वहाँ पे सेट करूँगा।
Now let me show you my original background.
अब होगा क्या कि चुटकी बजते ही मेरी जो पीछे बैकग्राउंड है वो अपीयर हो जाएगी और ये चुटकी बजी लेकिन बैकग्राउंड अपीयर नहीं हुई। अब क्यों नहीं हुई वो भी बताता हूँ आपको। बेसिकली हमें वीडियो में डबल क्लिक करना पड़ेगा और ये क्रोमा की का ऑप्शन है, हम क्रोमा की दबाएंगे और देखें पीछे से बैकग्राउंड जो है वो रिमूव हो गई है, बट कम्प्लीटली रिमूव नहीं हुई। इसके लिए हमें क्रोमा के कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी। इसका ऑफसेट थोड़ा इंक्रीज़ करते हैं ताकि वो कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी आ जाए। ये देखें पीछे से कंप्लीट ट्रांसपेरेंट हो गई है, बैकग्राउंड रिमूव हो गई है। लेकिन अब यहाँ पे एक और प्रॉब्लम ये है कि ये देखें जो आगे आपका विजुअल है वो भी ब्लर है, तो थोड़ा टॉलरेंस इंक्रीज़ करके देख लेते हैं और ये टॉलरेंस भी इंक्रीज़ हो गया, लेकिन इसके एजेस फाइन नहीं है, तो हम इसकी एजेस की थिकनेस को भी जो है वो थोड़ा और एडजस्ट करते हैं, माइनस में थोड़ा लेके जाते हैं इसको। सो ये एजेस काफ़ी अच्छे तरीके से अब रिफाइन हो गए हुए हैं।
Now this is,
अब ये देखें अब बैकग्राउंड तो आ गई, लेकिन बैकग्राउंड के जो है वो कंप्लीट नहीं आई। तो बेसिकली जो आपने बैकग्राउंड लगाया उसको डबल क्लिक करें और उसके मार्जिन सेट करें अकॉर्डिंग टू the video. ये हम उसको मैनुअली कर लेते हैं। और इसमें मज़े की बात यह है कि आप अपने आप को भी, अगर आप बैठे हुए हैं या खड़े हुए हैं तो आप अपने आप को भी एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपकी बैकग्राउंड तो रिमूव हो गई है, अब आप ट्रांसपेरेंट है। सो मेरे केस में यहाँ पे ठीक है। अब बेसिकली कलर ग्रेडिंग करते हैं ताकि जो फ्रंट फेस है वो बैकग्राउंड के साथ कलर वाइज जो है वो कंप्लीट ज़रा मैच हो जाए। तो इसके लिए उसी तरह वीडियो पे डबल क्लिक किया और अब हम कलर्स के सेक्शन में आएंगे। कलर्स में आपको कंप्लीट कलर ग्रेडिंग ऑप्शंस मिल जाती हैं। यहाँ पे हम वैल्यू को थोड़ा सा एडिट कर लेते हैं, ये थोड़ा सा चेक करेंगे कि जहाँ पे ये सेट हो गया वहाँ पे हम सेट कर देंगे। इसमें टेम्परेचर थोड़ा इंक्रीज़ कर लेते हैं क्योंकि पिछले बैकग्राउंड का जो टेम्परेचर है वो काफ़ी अच्छा है। ये टेम्परेचर और अब आप देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटी आ गई है। थोड़ा सा ब्राइटनेस और कंट्रास्ट सैचुरेशन को भी एडजस्ट करेंगे हम। थोड़ा सा ये ब्राइटनेस इंक्रीज़ की, सैचुरेशन थोड़ा सा देखते हैं यहाँ पे ठीक है, कंट्रास्ट भी यहाँ पे ठीक लग रहा है, ठीक है जी।
this is my original background and this is edited background.
सो अब हम ये देखें जनाब, जो फ्रंट वीडियो है वो पिछली वीडियो के साथ काफ़ी सिमिलर हो गई, ये मज़ीद सिमिलर हो जाएगी जब आप वीडियो को रेंडर करेंगे तो at the end.
We have to blur our background, and now
अब सीन क्या है कि background हमें पीछे से ब्लर करनी है, जैसा कि वीडियो में आप शायद आवाज़ आ रही हो तो आप सुन रहे हो कि बैकग्राउंड हमें थोड़ी ब्लर करनी है।
and now
तो बैकग्राउंड ब्लर करना बहुत ही आसान है। सिंपली आपने यहाँ पे एक इफ़ेक्ट डालना है, ब्लर इफ़ेक्ट डालना है, और हम देखेंगे हमने कहाँ से डालना है। आप तो पूरी कंप्लीट वीडियो में डाल सकते हैं, मुझे एक स्पेसिफिक पोर्शन में डालना है। सिंपली इफेक्ट के अंदर जाएँ और यहाँ पे एक स्क्वायर ब्लर के नाम से ये ऑप्शन है। ये स्क्वायर ब्लर जो है इसको खींच के आप तस्वीर और वीडियो के सेंटर में, ये याद रखना है क्योंकि आपने तस्वीर ब्लर करनी है, अगर सबसे ऊपर रखेंगे तो वीडियो ब्लर हो जाएगी। सो आपने सिर्फ तस्वीर के ऊपर रखना है ब्लर को, और अब देखिए साथ ही ब्लर हो गया।
and now this is
अच्छा, ब्लर के भी ऑप्शन हैं, ब्लर आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ब्लर के ऊपर डबल क्लिक करें, उसकी सेटिंग खोल जाएगी। ये देखें, चाहे तो कंप्लीट ब्लर कर लें उसको, और चाहे कुछ भी। मेरे केस में जो मेरा जेन्युइन था मैं वो ठीक है मुझे। और इसकी ओपेसिटी भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। देखें ओपेसिटी ज़ीरो कर देंगे, ब्लर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो सिंपल सा ये वे था।
a blurred background.
और आप देखें इस वीडियो में हमने नॉइस भी सेट कर ली, इन्हेंस कर ली, स्टूडियो नॉइस कर ली बिल्कुल, और हमने पिक्चर का जो ब्लर है वो भी हमने सेट कर लिया और बैकग्राउंड भी चेंज कर ली।
बन गया बैकग्राउंड।
इस सारी बात में सिंपली जो बात है वो ये है कि आपके पीछे ग्रीन स्क्रीन होगी मैट में तो ही आपका क्रोमा की वर्क करेगा, वरना बैकग्राउंड आपका रिमूव नहीं हो सकेगा, या कोई सिंगल कलर का होगा तो ही वो वर्क कर पाएगा। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अभी तक के लिए इतना ही, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।